नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू English Vinglish. आज हम लोग बात करने वाले हैं जिस चैप्टर की, वो है फिल इन द ब्लैंक। उम्मीद करता हूं आज डे फाइव में जो लोग प्रवेश कर रहे हैं, इससे पहले वाले सारे डेज के जो चैप्टर्स हैं वो आप गो थ्रू कर चुके होंगे। नहीं किया तो सेशन के बाद जरूर अटेंड कीजिएगा। सीधे शुरू करते हैं। एग्जामिनेशन में आपको देखने मिलते हैं फिल इन द ब्लैंक्स अलग अलग लेवल पर, वोकैबुलरी लेवल पर भी और ग्रामर लेवल पर भी। तो आज उसका इंपॉर्टेंट सेगमेंट आपको देखने मिलेगा। ज्यादा समय ना गवाते हुए सीधे शुरू करते हैं। तो are you guys ready for today session? सब लोग तैयार हैं? चलिए शुरू करते हैं। तो एक एक करके क्वेश्चंस आएंगे और देखेंगे कौन सा बेस्ट ऑप्शन हमें चुनना है। कई बार ऐसा होता है कि ये भी सही लग रहा है, ये भी सही लग रहा है, तो बेस्ट क्यों चुने सेंटेंस की रिक्वायरमेंट पर। शुरुआत करते हैं। पहला सेंटेंस आपके स्क्रीन पर everyone, the luggage was blank heavy for him to lift. सोचें, बताएं। द लगेज वाज, अब देखिए यहां हिंट हमें दे दी टू लिफ्ट ने। क्यों? क्योंकि आगे देखो टू आ रहा है। अंग्रेजी का देखो सो के साथ दैट आता है, एज के साथ एज आता है। अब मच आ रहा था, आगे टू लिफ्ट था, तो टू के साथ एडजेक्टिव और आगे टू प्लस वी वन जिसे इन्फिनेटिव कहते हैं। तो आंसर के रूप में सही जवाब क्या हो गया? इतना हैवी था कि उठाया नहीं जा सकता उसके द्वारा। Next, we had a blank of warm weather in February. बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, क्या आंसर आ सकता है? तो देखिए we had a time of warm weather, पढ़ने में ठीक लग रहा है। स्पेल, अच्छा स्पेल का मतलब भी क्या होता है? पीरियड ऑफ टाइम, समय की अवधि। लेकिन ये क्या होती है? इनडिटर्मिनेट। तो अक्सर मौसम, वेदर, ये जो परिस्थितियां होती हैं ये डिफाइंड नहीं है, कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ टाइम से अच्छा स्पेल हो जाता है और वे भी इसको काउंट नहीं करेंगे। लेंथ होगा नहीं, फेज पहलू है ना किसी चीज का, तो ये नहीं होगा। ऑप्शन के बेसिस पर बी, इसको बोलते हैं समय की अवधि, ठीक है, अवधि की बात कर रहे हैं लेकिन जो इनडिटर्मिनेट है, क्लियर, इसीलिए यहां सही है। नेक्स्ट पर आते हैं। Physically we are now all neighbours, एक दूसरे के करीब रह रहे हैं। डिजिटल वर्ल्ड में आप देख रहे होगे कि भले ही करीबी हैं लेकिन लगता है न जाने कितने दूर हैं। तो यहां पर क्या आ सकता है? आप देखो बट आ गया तो आप देख सकते हैं कॉन्ट्राडिक्शन है। तो physically we are now all neighbours, psychologically we are blank to each other. Primitives, इसको बोलते हैं प्राइमरी, रूडिमेंट्री, बेसिक। कॉम्प्लीमेंट्री नहीं होगा, आंसर होगा स्ट्रेंजर्स, क्योंकि कावर्ड्स जैसा यानी कायरता जैसा कोई अर्थ नहीं है। तो आंसर के रूप में सही जवाब क्या हो गया? C. Got it. Next, the king blank the rebel. बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, क्योंकि यहां दो ऑप्शन आपको ठीक लग सकते हैं। एक्सक्यूज्ड नहीं होगा, फॉरगेव हो सकता है, पार्डन्ड हो सकता है, नन ऑफ दीज दो ऑप्शन है, तो देखते हैं अब फॉरगेव या पार्डन। अब देखिए पार्डन का मतलब क्या होता है? सामान्यता किसी के सामने माफी।
अब राजा है, रिबेल को क्या करेगा, अब वो अक्सर इस तरीके से ही माफी देते हैं, तो इसीलिए फॉरगिव पर्सनली किया जाता है और ये बड़े लेवल पर पार्डन। तो ऑप्शन के बेसिस पर सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। गॉट इट, ध्यान रखना। एक एमनेस्टी सुना होगा, हाँ, वो जनरल पार्डन होती है पॉलिटिकल टर्म्स में। बिसाइड्स अदर, देखो बिसाइड एक होता है, बिसाइड माने बगल में, बिसाइड्स माने के अतिरिक्त। Besides other provisions that shopkeeper deals, अब देखो किसी व्यक्ति से निपटना तो डील विथ, लेकिन किसी बिजनेस की बात करना तो डील इन। ऑप्शन के बेसिस पर सही जवाब बी, ध्यान रखना। Leave a two inch blank on each page for the teacher's remark. School में हमसे टीचर्स अक्सर बोलते थे मार्जिन छोड़ के चलो रे बाबा, तो आंसर क्या होगा? मार्जिन। गैप है ना, स्पेस हो जाना। Blank, fill in the blank, border सीमा को बोलते हैं, तो आंसर पेज के लिए मार्जिन होगा। Next, the team was well trained and strong but somehow their blank was low. Their feeling was low, their moral. देखो मोरल का मतलब होता है शिक्षा, और यहां पर जो शब्द है वो फीलिंग, इमोशन की बात हो रही है। वैसे अगर टेक्निकल डिफरेंस देखें तो ये एडजेक्टिव होता है सामान्यतः और ये नाउन होता है, ठीक है। तो इमोशन की बात करना, इमोशनली नैतिकता की बात करना, तो ये नाउन हो गया, ऑप्शन के बेसिस पर डी चुनेंगे, ठीक है। मोरल सामान्यतः जैसे कहानी का मोरल क्या है, मोरल नहीं होगा, है ना, मोरल नाउन हो जाता है, मोरल, ठीक है। कॉन्शियसनेस सचेतता नहीं होगा। The lovers were meeting each other secretly but their blank affair was soon known to everyone. अब एक दूसरे से छुपके मिलते थे, लेकिन उनका छुपा हुआ जो अफेयर था वो सबके सामने आ गया। तो छुपा हुआ क्लैंडस्टीन, कोवर्ट ऑपरेशंस होते हैं, छुपा हुआ भी होता है, अननोन नहीं होगा, कैंडिड माने स्पष्ट यहां पर आ ही नहीं सकता। तो आंसर के रूप में सही जवाब क्या हो गया? That is clandestine, hidden. Next देखेंगे, ग्रामर बेस्ड है प्रॉपरली, अंग्रेजी के तीन शब्द तीन भाई की तरह, हार्डली, बेयरली और स्कैर्सली, राइट। इन तीनों के साथ हम क्या फॉलो करते हैं? वैन, जरूर ध्यान रखिएगा। इन तीनों के साथ हम क्या फॉलो करते हैं? वैन, जरूर ध्यान रखें। नेक्स्ट पर आते हैं, it was difficult to remove my feet as it got stuck blank in the mud. Clearly बोल रहा है मुश्किल था पैर हटाना क्योंकि मिट्टी में पूरी तरीके से क्या था, तो देखो फेयरली स्टक, ग्रेटली, वाइडली नहीं, एकदम मजबूती से, फर्मली ज्यादा बेहतर होगा, right. I hope you got that. चलिए भाई, आई होप सारी चीजें क्लियर हैं। आज का होमवर्क यही है, ये बताइएगा सेशन कैसा लगा और पीछे वाले सेशंस रिवाइज किए या नहीं। अगले सेशन में मिलेंगे कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ों के साथ, तब तक के लिए इसी तरीके से बने रहें। और जो लोग नए हैं ध्यान रखें, SSC wallah यूट्यूब चैनल पर वीडियो सेक्शन में आपको ये सेगमेंट देखने मिलेगा। All the best, take care, thank you, जय हिंद।